नमस्कार दोस्तों, omniscient चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ, 1367वें दिन का यह दिन मतलब जो है इम्पॉर्टेंट है दोस्तों। और एक अनाउंसमेंट है, सबसे पहले मैं आपके लिए कर दूं कि english पढ़ना सीखना चाहते हैं, बोलना सीखना चाहते हैं या फिर लिखना समझना सीखना चाहते हैं तो कुछ खास बातें हैं, उसको मैं पहले यहाँ पर जिक्र कर दूं। देखिए, सबसे पहले मैं कहूँ दोस्तों कि हमारे चैनल के जो सब्सक्रिप्शन है उसे ले लीजिए। जी हाँ, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, यानी नए हैं तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब करके एक कमेंट कर दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि आप हमारे मतलब व्यूअर के रूप में मैं आपको समझूंगा। और उसके बाद दोस्तों 1 लाख, जी हाँ दोस्तों, 1 लाख लोगों का चयन होगा कमेंट के आधार पे, क्योंकि जाहिर सी बात है कमेंट तभी कर पाएंगे जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पाएंगे। तो देखिए, कमेंट जब पाएंगे तो हमारे चैनल के थ्रू या आपको आपसे संपर्क करके जो है 1 लाख लोगों को जो है मेंबरशिप, साथ ही दोस्तों हमारा ई बुक दिया जाएगा, जिससे कि आप पढ़कर आप आसानी से english बिल्कुल फ्री रहेगा ई बुक, आपको कुछ दिक्कत कभी दिक्कत नहीं होगा, सारा का सारा बस लिख लिख कर आप english जो है सीख लेंगे, कुछ याद करने जब बहुत ही व्यवहारिक करके english के बुक जो है दिया जाएगा। तो बस हमारा जिस दिन जो है 2 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट होगा उस दिन से जो है 1 लाख लोगों का जो है चयन होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हर एक दिन मैं यही बात बोलता हूँ, आज जब तक देखिए, जब तक जो है आप इस काम को नहीं करेंगे, english आपके लिए एक हवा होगा, डर होगा। कितने लोग जो ज़िंदगी खपा देते हैं, hindi मीडियम वाले को बहुत दिक्कत होती है, नौकरी में रहते हैं और पदाधिकारी भी हैं तब भी उनको अच्छा। अब देखिए, एक वर्ड है, एक वर्ड मीनिंग मैंने लिख दिया, मैंने लिखा, ठीक है, इसे क्या पढ़ेंगे आप लोग, सब कोई पढ़ सकते हैं, लेकिन मैंने एक पदाधिकारी को मैंने बोलते देखा शॉर्ट कोट। अब भाई कोट कहाँ से लिखा, शॉर्ट कोट, पदाधिकारी हैं लेकिन शॉर्ट कोट बोल रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि उनको नहीं बोले हैं, इसका मतलब ये है कि बचपन में उनकी english जो है इस तरह से ही हो गई, उनको बता दिया गया भाई शॉर्टकट, वो उनके जवान में वह एक भाषा के रूप में वर्ड आ गया शॉर्ट कोट, शॉर्ट कोट नहीं शॉर्टकट। सभी लोग वो भी जानते हैं, लेकिन अब आदत है तो भाई कैसे जाएगा। इसीलिए जो है ये बार बार आता है, आपको इंस्ट्रक्शन मिल रहा है हमारे तरफ से कि आप ये करिए। न्यूज़ चैनल देखिए आज तक, चलिए मैं एक बात सिखा दूं आपको। देखिए आज तक, आज तक का नाम आपने सुना है ना, आज तक न्यूज़ चैनल है। आज तक क्या करता है, इतना न्यूज़ देखते हैं, खाली ऐड रहता है, लेकिन अब उस ऐड से भी ज़्यादा एक चीज़ रहता है जो बोलते रहता है, सर्वश्रेष्ठ चैनल आज तक, सर्वश्रेष्ठ चैनल है। अपना बुरा जो है अच्छाई कहने के लिए वो लाखों बार जो है आप देखते रहेंगे, ऐड से भी ज़्यादा वो अपने बारे में बोलता है, अच्छा चैनल, सर्वश्रेष्ठ चैनल, सबसे तेज चैनल बोलता है। क्यों? ताकि आपके दिमाग पर वो असर कर जाए और आप किसी चैनल को ना खोज के उसी चैनल खोजें।
तो भाई इसीलिए मैंने अपने चैनल के बारे में नहीं कहा, मैंने आपके लिए कहा कि प्रतिदिन आपको अंग्रेजी का अखबार लेकर पढ़ना है। एक ही अखबार लीजिए, जब तक उसे समाप्त ना कर लें तब तक आप उसे छोड़े नहीं। एक मैगजीन, एक किताब, एक मैगजीन, एक बुक ले लीजिए, वो भी पुराने वाले ले लीजिए। आप अपने यूट्यूब में ही आप मूवी देखिए, OTT वाले मूवी देखिए जिसमें सबटाइटल्स हो, इंडिया टुडे न्यूज़ मतलब इंडिया न्यूज़ देखिए, इंडिया टुडे का न्यूज़ जो english में आता है वो सुनिए, देखिए, सुनिए, और अपने देश की भाषा में english बोलिए, ना कि अमेरिकन, ना कि कनाडा या ऑस्ट्रेलिया, मतलब एक्सेंट अपना होना चाहिए भाई। किसी का सीखेंगे तो अपने तरह सीखेंगे। पूरे इंडिया का ही, भारत का ही सबसे बड़ा गुण है कि औरों के गुण को अपने तरह से जो समाहित किया गया। हमारा संविधान भी देखिए, सब जगह संविधान को लिया गया, लेकिन अपने अनुसार कस्टमाइज करके अपने अनुसार लिया गया। वैसे ही करना है। पढ़ने की शुरुआत जो है धीमी गति से ही करें, कोई जरूरत हड़बड़ नहीं है। और प्रत्येक शब्द का उच्चारण सही करने की कोशिश करना है। ऊंची, जी हाँ दोस्तों, ऊंची आवाज़ में पढ़ने का डालना है ताकि आपका माइंड में सब कुछ आ जाए। अब देखिए अल्फ़ाबेट के सारे वर्ड्स को याद कर लीजिए, हालांकि आपको याद होगा, अब ABCDZ तक किसे नहीं आता, लेकिन ये जानिए दोस्तों कि ये इसको कैसे लिखा जाता है। अगर नहीं राइटिंग शुद्ध नहीं है तो आप 4 लाइन वाली कॉपी लेकर उस पर english लिखना शुरू कीजिए। नहीं आता है तो समझ लीजिए कि ये बीच वाला जो है दोस्तों आपको सबसे बड़ा तो आता ही होगा, english नहीं आएगा तो लिखिए, तब भी 4 लाइन वाली कॉपी पे देखिए कैसे लिखा आता है। ये 26 लेटर बहुत ही महत्वपूर्ण है। रोमन english जो है रोमन लिपि में लिखी जाती है, स्क्रिप्ट है इसका, और ये मतलब लेटर के बड़े वाले अक्षर हैं, कैपिटल बोलते हैं, ये स्मॉल लेटर है। बीच में जो है कर्सिव, इसी के आधार पर कर्सिव राइटिंग में बनी हुई है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सोनेंट होता है तो 21, ठीक है, B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z है तो 21, लेकिन इस 21 कौन लेटर्स को इनके द्वारा मतलब लेटर्स का उच्चारण होने वाले अक्षर निम्न है। ये नहीं कि जो बोलते तो english में सब ऐसे ही बोलते हैं, तो फिर तो गड़बड़ हो जाता है ना। अगर बोले भैया क्या लिखा हुआ है तो आप इसे मैन नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ते हैं, पढ़ते MAN, ऐसे बोलेंगे क्या? अगर मैं बोल दूं कि ये लिखा हुआ तो आप इसे बॉय नहीं पढ़ते, बोलते आप BO boy, ऐसे बोल के तो english नहीं बोला जाता, बॉय बोलते हैं, मैन बोलते हैं। तो ऐसे नहीं पढ़ना है ना, पढ़ना तो ऐसे बी को ब, सी को क, श, डी को ड द ज, एफ को फ, जी को ग ज, एच को ह, है ना, जे को ज, के को क, एल को ल, एम को म, म बोलते हैं, एन को ना, ड़ बोलते हैं, पी को प बोलते हैं, क्यू को क बोलते हैं, और क के लिए C A C K Q Q U E है, ठीक है। उसके बाद आर को र ड़, एस को स ज, टी को ट त च, सबसे ज़्यादा एक इसी में उच्चारण आता है। वी को व व, डब्लू को भी व बोलते हैं, एक्स को एक्स और एक्स भी बोलते हैं, वाई को य, जेड को ज ज।
अब देखिए सी से क भी होता है, सी से स भी होता है, यानी सी के बाद आई या सी के बाद जब ई आए तो सी को स बोलते हैं। एक समझ चुके हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से इसको देख लीजिए। अब देखिए पढ़ते लिखते समय वॉवेल हमेशा आपके जवान पे दिमाग में रहना चाहिए, नहीं तो आप पढ़ ही नहीं पाएंगे। जैसे मैं बोल दूंगा कि MAN क्या पढ़ते हैं बताइए, MAN को क्या पढ़ेंगे? तो आप जानते हैं कि मैन पढ़ते हैं, लेकिन मैन पढ़ते हैं तो ये इसमें से कौन सा उच्चारण है? अ है, आ है, ए है, ए है। मैन में किस एक ए का उच्चारण क्या हुआ है? तो आप कहेंगे कि ए का उच्चारण अगर समझदार होंगे तो क्या कहेंगे? चलिए मैं बताता हूं। अगर समझदार होंगे तो आप तो ए को ए ही ना बोलेंगे कि यहाँ पर मैन में ए हुआ है। अगर मैं बोल दूं कि भाई HUMAN में ए का उच्चारण क्या हुआ है, फिर मैं कंफ्यूज कर रहा हूं आपको। HUMAN में एम का ए का मतलब ए का उच्चारण क्या हो रहा है, मैंने यहाँ पर लिखा भी नहीं। चलिए नहीं पढ़ने आ रहा तो मैं बता दूं कि यहाँ पर ए का उच्चारण फिर से लिख देता हूँ मैं। देखिए ये जो वर्ड मैंने लिया है ये ह्यूमन, ये है ह्यूमन, तो ए का उच्चारण क्या हुआ? अ आ ए ए। तो आपको 100% अगर आप समझदार हैं तो आपको पता ही होगा क्या होगा, क्या होगा। चलिए मैं बताता हूँ। ए का उच्चारण यहाँ पर ही अ हुआ है, तो ये MAN man में ए का उच्चारण जब ए हो रहा है, लेकिन यहाँ MN man है, तब ए का उच्चारण अ क्यों हो रहा है? यही सब ह्यूमैन नहीं बोलते, ह्यूमैन नहीं पढ़ेंगे, ह्यूमन मैन पढ़ते हैं ना। ह्यू ये मैन है तो ये ह्यूमैन ह्यूमन है, ह्यूमैन नहीं। तो इसका मतलब है कि हर वर्ड मीनिंग में आपको इसी तरह के उलट फेर मिलेंगे, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इसको याद रखना है। जी हाँ, ई को भी याद रखना है कि क्या क्या बोला जाता है, आई के बारे में याद रखना है कि इसका क्या क्या उच्चारण है, ओ के बारे में जानना है कि इसका क्या क्या उच्चारण होगा, ठीक है। यू का भी उच्चारण याद कर लेना है और डबल ओ का भी उच्चारण याद कर लेना है, जिससे कि दोस्तों आपको ये पता चल सके कि आपने जो पढ़ा वो सही में क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा। 100% आपको सफल होंगे जब अच्छे से आप पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना चाहिए, आपको यही करना चाहिए कि आप अच्छे से पढ़िए, वर्ड्स को याद रखिए। और यहाँ कुछ एग्जाम्पल यहाँ भी देखिए मैंने दे ही दिया है कि मेडल में एक को अ, स्मार्ट में एक को आ, समझाने के लिए इस मेड में एक ए और क्रैप में एक ए, नेस्ट में ए और नीट में ए, सर्कल में आई का उच्चारण जो है आ के रूप में, पिन और टीन का उच्चारण जो है छोटी बड़ी कुछ भी लगा लीजिए, टायर में आई का उच्चारण आई के रूप में हुआ, सन SON सन में ओ का उच्चारण आ। यहाँ पर दिखाने का मैं ये प्रयास कर रहा हूँ अबाउट में आ कि भाई सबसे एक एक उच्चारण हो रहा है, यानी वर्ड्स तो आएंगे। रूम में ऊ, टोन में ओ, सन में यू को अ पढ़ते हैं, पुट में यू को उ पढ़ते हैं, म्यूट में यू को यू पढ़ते हैं, फ्लड में डबल ओ का उच्चारण जो है अ, मून में डबल ओ का उच्चारण उ, और फ्लोर में डबल ओ है का उच्चारण ओ हो रहा है। बस थोड़ा सा आप समझ लीजिए इसे अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, याद रखने का चीज़ जो है यहाँ रखिए कि भाई अल्फ़ाबेट में 26 लेटर होता है, एक पार्ट वॉवेल दूसरा पार्ट कॉन्सोनेंट। वॉवेल में 5 letters A I O U, consonant में 21 लेटर जो है, और इसके अलावा सबसे तेज़ी से पढ़ने के लिए parts of word जो कि 70 है उसको याद रखना है। 70 parts of word ये रहा, पहला स्लाइड है, इसमें ये वाला पार्ट आपको याद करना है, ठीक है। ये इस पार्ट को याद करके ही english आप तेज़ी से पढ़ना सीख लेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ देखिए, इसको याद रखिए कम, ठीक है, आप एच लगा के इसको याद रखिए हैन, यहाँ हैन है। उसके बाद आप जो है कुछ अगले स्लाइड में मैं दिखा दूंगा, एक यहाँ याद रखिए। अब देखिए कम आया, हेन आया और शिव आया, प्री बचा है ना, प्री को मैं दिखा देता हूँ। चलिए प्री को देखिए, अब देखिए यहाँ पर प्री कॉम्प्रिहेंसिव 4 लेटर। जी हाँ दोस्तों, अब फिर से मैं वहाँ ले चलता हूँ आपको दिखा, इसी वर्ड मीनिंग का चर्चा मैंने किया ना, कॉम्प्रिहेंसिव 4 लेटर। जी हाँ, 4 लेटर नहीं, 4 वर्ड से, 4 parts of word से एक वर्ड बन गया कॉम्प्रिहेंसिव। मैंने घेर के आपको दिखाया ना, समझ में आ ही गया होगा। तो इन सब का जो है इस्तेमाल आप क्या करिए, क्या याद करना है आपको तो समझ में आ गया होगा। अगर आप अच्छे से याद कर लेते हैं तो कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जी हाँ, कभी कोई दिक्कत, कभी कोई परेशानी जो है नहीं होगी और आप तेज़ी से पढ़ना सीख लेंगे। जी हाँ, तेज़ी से पढ़ना सीख लेंगे। अब चलिए जो है लास्ट स्लाइड को देखिए और इस स्लाइड से आप इस्तेमाल कीजिए अपना बुद्धि विवेक और इसको याद करके कोई भी वर्ड है उसमें ये पार्ट को खोजने का प्रयास करें। अगर आपको पार्ट मिल गया तो यानी उस वर्ड को पढ़ने का एक जो है चाबी मिल गया और आप उसको आधार बना कर घर में जाए तो घर में घुसने के लिए एक दरवाज़ा चाहिए। तो कोई वर्ड है, मान लीजिए यही वर्ड मीनिंग है, इसका एक वर्ड एक पार्ट यहाँ मिल गया, एक चाबी मिल गया ना भाई, क्योर। अगर आपको याद रहता है ENT वाला भी याद रखते हैं, दूसरा चाबी मिल गया, प्रो याद रहता है तो तीसरा चाबी मिल गया, एक तरह से पूरा घुस गया, पूरा इसका मतलब कि स्कैन करके साइन भी नहीं कर लिया। बात समझ रहे हैं ना हमारी? तो चलिए, अगर आप समझ रहे हैं तो अब तो जाहिर सी बात है, अब तो बहुत ही बुद्धिमान होना भी चाहिए। करना क्या है, फिर से मैं आपके सामने आज तक की तरह मैं बताऊं कि करना आपको क्या है पर डे, यही काम करना है दोस्तों, जो कि पढ़ने वाला है, ये सुनने देखने वाला है, जबकि ये अपना खुद प्रैक्टिस करने वाला है। इसी को करके रखिए अच्छे से। अब देखिए, सबसे ज़रूरी है किसी भी भाषा में सबसे पहले उस भाषा के शब्दों को जानना। अब जैसे देखिए, अविवाहित या ब्रह्मचर्य या ब्रह्मचारी या ब्रह्मचर्य का अंग्रेजी खोजिएंगे तो परंपरागत शब्दों को छोड़ देना, सॉरी परंपरागत शब्दों को छोड़ देना है, नए नए वर्ड्स। वर्जिनल, वर्जिनल, भाई वर्जिनल मीन्स अविवाहित, ब्रह्मचर्य का ब्रह्मचारी होता है वर्जिनल। कोई बताएगा? कभी आपने देखा, कभी खोजा नहीं, मैं खोज कर ला रहा हूँ आपके लिए। पूर्ण त्यागी, कोई मद त्यागी, मद त्याग कर दिया, कहाँ कहाँ है? 4-5 राज्यों पर इंडिया में बंद है, बिहार है, गुजरात है, और कुछ राज्य हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी एक राज्य है, और वहाँ लागू एक राज्य में और लागू करने का भी एक दो राज्य में और चर्चा चल रही है। कम भी दारू किया जा रहा है, मतलब शराब को। तो अगर जो पूर्ण मद त्यागी है उसको क्या बोलेंगे? एब्सटेनर, लाइक मी, ठीक है, जैसे कि मैं हूँ, जैसे कि मैंने कभी लिया ही नहीं अपने जीवन में, तो एक तरह से जो लेते हैं उनको छोड़ने की बात है, लेकिन यहाँ पर तो जो पूर्ण मद त्यागी, जो मद त्याग कर चुके पूर्ण पूरी तरह से, ठीक है। मैं अपने लाइफ में अभी 20 साल से मैंने कभी जो है टी भी नहीं लिया है, ठीक है, यानी कि चाय भी मैंने ग्रहण नहीं किया है। तो खैर मैं वेजिटेरियन हूँ, जाहिर सी बात है अपने बारे में कुछ बातें होनी चाहिए, तो मैं एक वेजिटेरियन हूँ और जाहिर सी बात है मैंने इस शौक से, पहले मैं नॉनवेज खाता था, लेकिन सालों पहले, जी हाँ 10 से 10 साल पहले मैंने पूर्ण रूप से जो है वेजिटेरियन पे आ गया, मतलब वेजिटेरियन हो गया पूर्ण रूप से। और जाहिर सी अच्छा भी लगता है, क्यों मतलब किसी जीव की हत्या करके कुछ खाया जाए। चलिए अपने अपना सोच है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी नॉनवेज नहीं खाएंगे तो आपके शरीर में B12 की कमी हो जाएगी, जो कि आपके मन मस्तिष्क को कमज़ोर कर सकते हैं। B12 बहुत ही इम्पोर्टेंट विटामिन है, विटामिन B का मतलब कि क्या है, टाइप्स है B12, और इसे जो है बाहरी सोर्स से ही जो कि इसे दिया जाता है, या फिर मिल्क एनिमल प्रोडक्ट से लिया जाता है, जैसे कि दूध, दही, है ना, ये इसे ले सकते हैं। ये अदरवाइज आप इसे अलसी के बीज से भी ले सकते हैं, अलसी के सीड है ना, बीज, इसे तीसी भी बोलते हैं लोग गांव में, उससे ले सकते हैं, लेकिन वो होता नहीं है, ठीक है। इसलिए मांस जो है लोगों को खाना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है हम लोग तो हैं भाई आदि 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 मानव ही है, भले ही हम लोग कुछ हो, छोड़ने वाले तो पूर्ण रूप से है नहीं। तो चलिए बात हो गया बहुत ज़्यादा इधर उधर। एब्सटेनर, एब्सटेनर का मतलब पूर्ण मद्य त्यागी। नेक्स्ट वर्ड जो है दोस्तों स्कार्सिटी। स्कार्सिटी का अर्थ है भाई कमी, अभाव, दुर्भिक्ष, स्कार्सिटी। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों अनएल्डिंग। अनएल्डिंग मीन्स होता है निष्ठुर, कठोर, अडिग, अनएल्डिंग। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों एस्केप। एस्केप मीन्स होता है चालाकी से बच जाना, एस्केप, एस्केप यानी चालाकी से बच गया। क्रेज, क्रेज मीन्स होता है धुन, सनक, अस्थायी फैशन। भाई क्रेज है, अभी इसी का क्रेज है, ऐसा ही क्रेज है, बोलते रहते हैं हम लोग, अस्थायी फैशन। सैक्रेडनेस, सैक्रेडनेस मीन्स होता है पवित्रता, ब्रह्मचर्य, सैक्रेडनेस। नेक्स्ट वर्ड है तो अनगेनली। अनगेनली मीन्स होता है फूहड़, भद्दा, अप्रिय या कुरूप। फूहड़, भद्दा, अप्रिय या कुरूप को बोलते हैं अनगेनली। सेंसर, सेंसर का अर्थ है प्रतिबंधित, प्रतिबंधित, तो यहाँ लिख दीजिएगा प्रतिबंधित करना, है ना, संपादित करना भी कर सकते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ जो है इसमें से काट छाट करवा ही देता है। सेंसर बोर्ड का नाम आपने सुना है ना, सेंसर बोर्ड। तो सेंसर बोर्ड क्या करता है? सेंसर बोर्ड जो है वही काम करता है ना। तो सेंसर मीन्स संपादित करना, प्रतिबंधित करना, हो गया। पेडेंटिक, यहाँ पर वर्ड था पेडेंटिक, लिख लीजिए पेडेंटिक, पेडेंटिक। पेडेंटिक का अर्थ हो गया पांडिताऊ, आडंबरी। भाई बहुत बड़ा पंडित है भाई, बहुत बड़ा पंडित, पेडेंटिक, पांडिताऊ। रिडिक्यूलस, रिडिक्यूलस व्यंग्यपूर्ण, उपहासपूर्ण, व्यंग्यकारी, रिडिक्यूलस, है ना। नेक्स्ट वर्ड है तो ग्लूमी। ग्लूमी मीन्स होता है दुखी, रौद्र, उपहास, भीषण को बोलते हैं ग्लूमी। तो अच्छे से एक बार पढ़ लीजिए, ज़्यादा नहीं दोस्तों, 12 वर्ड मीनिंग ही आता है आपके पास और hindi के कई अर्थ में है, तो बस याद करके अपनी भाषा को एक स्तर दीजिए। जी हाँ, स्टेटस, अच्छा स्टेटस में आप आ जाइए याद करके। इसका इस्तेमाल बोलने, पढ़ने, लिखने में कर सकते हैं। अब देखिए, अब आज का जो पाठ है, जी हाँ, आज का पाठ तो ये पूरा टेक्स्ट है और देखिए इसमें जो है आपको करना क्या है, आपको एक बार पढ़ लेना है। जहाँ कहीं भी आपको दिक्कत हो उसको छोड़ के आगे बढ़ के पढ़ना है। जो भी एक ही अगर इस पूरे टेक्स्ट में एक वर्ड ही पढ़ सकते हैं तो एक ही वर्ड पढ़िए, लेकिन सबको देखिए, सबको उच्चारण करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद मैं पढ़ता हूँ, अब आप ये चेक करेंगे कि मैंने जो पढ़ा पढ़ ही लेंगे, तो क्या आप पढ़ नहीं पा रहे थे, क्या क्यों नहीं पढ़ पा रहे थे, इसको भी सोचेंगे, यहाँ सोचने का मौका मिलेगा। जैसे SOIL को क्या बोलेंगे, सोइल नहीं दोस्तों, सोइल नहीं, सॉइल, सॉइल। अब देखिए सॉइल, अब देखिए ये टॉपिक था the thin, AR को आर बोलते हैं, वाई एयर, लेकिन ए के बाद जब ई है तब ए का उच्चारण ए हो जाता है, तो लेयर। ऐसे भी वाई ए को ए बोलते हैं, वाई ए को ये हमारा पार्ट ए, एल लगा तो ले हो गया, और ई आर को आर बोलते हैं, आर लगा तीन तरह से पढ़ते हैं, आर बोलते हैं, तो आर जो है वाई के साथ वाई बने, या के साथ लगा तो आर, तो एयर हो गया, लेयर। कई तरह से पढ़ सकते हैं। तो the thin layer of grainy है ना, ग्रेनी, रेनी और ग्रेनी सब्सटेंस, AN sequence बोलते हैं, टी लगा तो टेंस हो गया, सब्सटेंस ERING को इंग बोलते हैं, आर लगा तो रिंग हो गया, है ना, covering the surface, ACE को सब बोलते हैं, एक बाद ई है तो एक आया, surface of the earth is called soil, it is closely linked to land. अब देखिए लैंड फॉर्म्स, ER को आर, टी लगा टर हो गया, determine the type of soil. Soil is made, एक बाद ही है made up of organic matter, minerals and weathered rock found, OND on है, F लगा found on the earth. This happens through, इसे आप ऐसे याद रखिएगा, थ्रू को थ्रू बोलेंगे, through the process, S है प्रोसेस, प्रोसेस यहाँ ठीक है, process weathering the right mix of minerals and organic matter make the soil fertile. Weathering the breaking up and decay of exposed rocks by temperature changes, frost action, plants, animals and human activity बस ऐसे ही करके पढ़ लीजिए। चलिए कहाँ कहाँ गलती किया है आपने भाई देख लीजिए अच्छे से, ठीक है। उसके बाद नहीं अगर गलती हुआ तो अच्छी बात है, नहीं तो अगर गलती हुई तो फिर से कहो उसे पढ़ें, मेरे सुनने के बाद फिर से पढ़ें, ताकि आपका यहाँ कहीं जो है जो गलती उसको करेक्ट करके आप आगे बढ़ सकें। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं पढ़ के बता दूँ आपके लिए, सॉइल मीन्स मिट्टी होता है, ठीक है। The thin layer of grainy substance covering the surface of the earth is called soil, यानी मिट्टी का उदाहरण दिया जा रहा है, यानी पृथ्वी की सतह को ढकने वाली दानेदार पतली परत को मिट्टी कहते हैं।
ठीक है। इट, अब यहाँ समझिए, it called soil the thin layer of grainy substance, यानी कि meat thin layer grainy substance covering the surface of the earth is called, यानी कि वैसा कुछ पदार्थ है ना, पदार्थ का परत जो कि पतला है, जो कि हमारे पृथ्वी को पूरा चारों तरफ से घेरा हुआ है, उसको क्या कहते हैं, सॉइल कहते हैं, मिट्टी कहते हैं। एक तरह से ऐसे समझिए इसे। अब देखिए, it is closely linked to land, यह जो है इसका ज़मीन से गहरा संबंध है। It is closely linked to land, land मैंने भूमि से यह संबंधित है, मतलब बहुत नज़दीकी संबंध है। Land forms determine the type of soil, ठीक है, यानी भू आकृतियाँ मिट्टी के प्रकार को निर्धारित करती है। Land forms determine the type of soil, यानी कि जैसा जैसा भूमि वैसा वैसा मिट्टी। Soil is made up of organic matter, minerals and weathered rock found on the earth. Soil किससे बना है, यानी जैविक पदार्थ से बना है, खनिज से बना है, और वैसे वैसे पृथ्वी का वह वैसा मतलब कि पहाड़ पत्थर जहाँ का वैसा मौसम उससे बना हुआ है। एक तरह से मैंने समझा। इसे और अच्छे से समझिए कि मिट्टी पृथ्वी पर पाए जाने वाले कार्बनिक पदार्थों, खनिजों और अपक्षयित चट्टान से बनी है, अपक्षयित चट्टान से बनी है। अब आगे बढ़ते हैं। This happens through the process of weathering, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ ऑफ था, यहाँ ऑफ कर लीजिए, मतलब कि यह जो है मतलब जो अपक्षय हो रहा है, यह घटित जो वेदरिंग जो मौसम जो है ना, मौसम के वजह से भी इसका जो है प्रोसेस होता है, बदलते रहते हैं। जैसे मौसम बदलेगा तो जाहिर सी बात इसका ये मिट्टी का जो है प्रक्रिया ही बदल जाएगा, बदलने का। The right mix, अब आगे देखिए, the right mix of minerals and organic matter make the soil fertile. खनिजों और कार्बनिक पदार्थों का सही मिश्रण मिट्टी को उपजाऊ बनाता है, ठीक है। अब देखिए, यहाँ वेदरिंग के बारे में पूछा जा रहा है, बताया जा रहा है। वेदरिंग मीन्स अपक्षय। अपक्षय जो है, the breaking up and decay of exposed rock and by temperature changes, frost action, plant, animals and human activity, यानी तापमान परिवर्तन, पाले की क्रिया यानी ठंडा वाला क्रिया होता है, पौधों, जानवरों और मानव गतिविधि के कारण उजागर चट्टानों का टूटना, जो चट्टान है, ठीक है, जो दिखे, जो टूटने वाले, जो टूट रहे हैं, जो चट्टान जो दिख रहे हैं चट्टान, वो जो उसका टूटना क्षय होना ही वेदरिंग कहलाता है। तो ये जो था दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट था। फिर से देखिए, वेदरिंग में अच्छा है, the breaking up and decay Decay of exposed rock. Exposed means जो दिख रहा है, ठीक है, वैसा पहाड़ जो दिख रहा है वो टूट रहा है, जो झर रहा है, वो जो है मौसम में टेम्परेचर जो बदलाव हो रहा है, फ्रॉस्ट एक्शन जो हो रहा है, यानी जो बहुत ठंड पड़ रहा है, प्लांट जो है, पौधे जो है, जो जानवर है, जो मानव गतिविधि, इन सबसे तो हो रहा है। आप समझ चुके होंगे ना दोस्तों, नहीं समझ फिर से एक आध बार और सुनिए समझिए, आपको बहुत और 2-3 बार पढ़िए क्लियर हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक का बटन नीचे ठोक दीजिए और शेयर कर दीजिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट कर दीजिए, ताकि हो सके आपको हमारे चैनल का मेंबरशिप मिल जाए और साथ ही दोस्तों ई बुक मिल जाए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो में बने रहने के धन्यवाद। Thanks for watching, धन्यवाद।